दोस्तों अगर आपके पास भी खरगोश है तो आपको ये बहुत ही अच्छे से पता होगा कि खरगोश छोटा और क्यूट होने के साथ साथ बहुत ही नाजुक और सॉफ्ट एनिमल है, अंदर से भी और बाहर से भी, और उसे उछलना कूदना दौड़ना भागना काफ़ी पसंद है। तो गर्मी में भी उछले कूदे और हेल्दी रहे, इसके लिए उसे गर्मी और लू से बचाने की हमारी जिम्मेदारी थोड़ी बढ़ जाती है, जिसके लिए हमें कुछ सावधानियां रखनी जरूरी है, नहीं तो लू और ज़बरदस्त गर्मी खरगोश पर हावी हो जाएगी, जिससे उसकी मौत भी हो सकती है। तो गाइज लू और गर्मी से अपने खरगोश को बचाने के लिए आप भी बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ एंड तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरके मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं rabbit से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां rabbit से रिलेटेड कुछ ना कुछ देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, गाइज ज़बरदस्त गर्मी में आपको सबसे पहले अपने खरगोश के खाने पीने का ज़्यादा ध्यान रखना होगा। जो चीज़ें आप ठंडी में अपने खरगोश को खिलाते थे उसमें से काफ़ी चीज़ें आपको नहीं खिलाना है। गर्मी में आपको अपने खरगोश को ऐसी चीज़ें खिलाना है जो उसके अंदर पानी की मात्रा बराबर रख सके। नंबर 2, गर्मी में आप अपने खरगोश को बाहर बहुत ज़्यादा ना दौड़ाएं जहाँ बहुत तेज़ गर्म हवाएं चल रही हो, भले ही वहाँ छाया हो धूप ना हो फिर भी, नहीं तो यही तेज़ और गर्म हवाएं आसानी से आपके खरगोश को लू के रूप में लग जाएगी। इसलिए आप लू यानी तेज़ चलती हवाओं में अपने खरगोश को कभी भी ना रखें और ना ही खेलने कूदने के लिए छोड़े। गाइस गौर से समझना मेरी बात को कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। नंबर 3, आप गर्मी और लू में हमेशा अपने खरगोश को ट्रैवल कराने से बचें, भले ही आप उससे धूप से बचा कर ले जाते हो। नंबर 4, ज़बरदस्त गर्मी में आप अपने खरगोश को टेरिस यानी छत पर ज़्यादा दौड़ाने और उसे सोने के लिए छोड़ने से बचें, भले ही आपने वहां ऊपर करकट या लोहे की टीन या फिर तिरपाल वगैरह लगाया हो, नहीं तो आपके खरगोश को गर्मी लग जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। नंबर 5, आप अपने खरगोश को ज़्यादा से ज़्यादा हरी घास, हे और पानी वाला फल फ्रूट सब्जियां ही देने की कोशिश करें। और गर्मी में आप साफ और ताज़ा पानी जितना भी हो सके उसके पास रखें, जिससे उसे काफ़ी हद तक गर्मी और लू लगने से बचने में मदद मिलेगी। और गाइस गर्मी में खरगोश को क्या क्या नहीं खिलाना चाहिए इस पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। और गाइस आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइस rabbit से रिलेटेड किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो गाइज हमने जो आपको बताया है अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो काफ़ी हद तक आप अपने खरगोश को गर्मी और लू लगने से बचा सकते हैं और गर्मी और लू आपके खरगोश पर कभी भी हावी नहीं होगा। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके यार दोस्तों के पास भी rabbit है तो उन्हें भी शेयर कीजिए, जिससे ये जानकारी उनको भी मिल सके। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप अपने पेट rabbit के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए, अपने खरगोश को बराबर पानी पिलाते रहिए। हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल, जेन्युइन और नॉलेजेबल वीडियोज लेकर आते रहेंगे। जय हिंद।